एक तो चोरी उपद से सीना चोरी कुछ इस तरह कि घटना हुई है जबलपुड में जहां एक मरीज के परीजन उनी पहले तो इलाज करवाया और फिर इलाज के रुपए न देने पड़े तो चोरी छेपे पीछे वाला गेट से भाग निकले जैसे ये खबर अस्पिताल प्रबंधन को लगी तो उन्होंने अस्पिताल के पास भागते हुए मरीज और उनके परीजनों को पकड़ा विजदोरान विवात हुआ और फिर पुलिस मौके पर आई नेता भी पहुच गए मजबूरन दबावश अस्पिताल प्रबंधन को बिना रुपे लिए ही मरीज को छूड़ना पड़ा मेडिकल कॉलेज में जिस यूवक से मरीज के परीजनों का संपर्क होता है उसके बातों में आकर परीजन सरवदय अस्पिताल पहुचते हैं जहां हाथ के इलाज के लिए प्रबंधन एक लाग रुपे बताता है बाद में परीजन सत्तर हजार रुपे देने को तैयार हो जाते हैं और बीस हजार रुपे दे कर इलाज रुपिया जाता है सरोधय अस्पताल में प्रबंधन और मरीच के परीजनों का विवात हो गया ये सुचना जैसे ही ओमती पुलिस को मिलती है वह मोके पर पहुचती है जहां दोनों पक्ष एक दूसरे के शिकायत करते हैं परीजनों का कहना था कि अस्पताल प्रबंधन में मार्पीट की है वहीं प्रबंधन में भी परीजनों के खिलाफ मार्पीट के शिकायत दर्च करवाई है परीजन अस्पताल प्रबंधन के बीच हुए विवात पर ओमती थाना पुलिस ने दोनों पक्षों की और से मामला दर्च कर जाश रोका दी थी। उसे दोरान सत्ताधारी पार्टी की नेता अस्पिताल प्रबंधन के पास पहुशते हैं और नेताओं द्वारा परिचनों को थाने ले जाकर उनसे शिकायत कराकर बीजेपी की नेता फिर समझोते में अस्पिताल प्रबंधन पर दबाव डाल कर 80,000 रुपए परिचनों को दिलवाते हैं वहीं अस्पिताल प्रबंधन के मैनेजिन डियरेक्टर प्रकाश कुश्वादवार आरुप लगाया गया है कि बीजेपी नेताओं की दबाव में 80,000 रुपए नहीं दिये गए वहीं जब परिचन दमोह पहुचे तो वहां से दमोह विधायक रामबाई का फोन आया और कहा गया कि मरीज के परिचनों सिर्फ 17,000 रुपए लोटाए गए मरीज के परिचनों को 35,000 रुपए और लोटाएं परना एफायर दर्ज की जाएगी जबकि अस्पताल प्रबंधन का कहना है कि उनके द्वारा बीजेपी नेताओं के सामने दबावश 80,000 रुपए परिचनों को दिये गए अब इसमें या तो बीच के विचोली रुपए खा गए या परिचन छोट बोल रहे हैं जबरपूर से वाज़ित खान की रिपोर खाने के बाद जब मेरे को यहां से ले गई पुलिस मनलब बुला के तियाई साब ने बुलाया मैं बैठा रहा अंदर उनने भी अच्छे से बात की बियान दिये फिर उनने ने नेताओं के दवाव में उनने आके मेरे से बोला तो मैंने बहए आपको जोग बनाना केस बना दो उसके बाद चुक चाप से किसी ने मेरे डायक्टर सापके फोन किया, दायक्टर साब आयो उनको मिलने नहीं दिया गया, थाने के लिए यह पोर्गा में दिया गया, उसके बाद 80 रुपे का उसके तो नाम तो नहीं मालूं, बीजेपी नेता थे, तो उसमें ये सब हुआ, तो उसमें ये सब हुआ, तो फिर वहां से जब गए हैं तो वहां बहुत भीड लगी रही, सब लोग थे तो मिले को बोले, पुलिस वाले बोले, आप भीड आप अंदर चले जाओ, आपके साथ जोटना करने, इसलिए में अंदर बैड़ गया, उसके बाद राम भाई विधायत, जो दमो पथरिया की है, उनका फोन आया मेरे पास, आपने इनको पैसा दिया, इनको मिला नहीं है, और बीस हैर दिया, उसमें इनको सतरह हैर मिला, तीन है जार जो उसने आटों बैठा है, यहां सतरह है, जो अजो पैसा आपने रहे, मरीज के परीजन को भी बैधे। वह मने इसके मेरे उनको आने पहुत्यमा की सब्सकिशा काराबाakah मिला वहा थो। तोनों ने दे दिया पैसा चलो कोई बात नी हटाओ उसके बाद जब वहां से मरीज वहां पहुंचा है तो पथरिया में विधायक राम भाई ने बोला है भाई उन्होंने बोला है हमको पैसा इनको नहीं मिला है और आप मेरे को 25 यार पे इनको दिल्वाएं क्या हो गया था मरीज को और क्या नाम है मरीज का नाम है मरीज का नाम है नरेश अहिरवार है उसका क्रेसर में हाथ बहुत बुरी तरीके से कट गया था कट ही हुआ था तो उसको परिजन ना पहले आंगे तो उसके परिजन जल्दबाजी करके उन्होंने असी जार में बात उसके बाद उनने कुछ नहीं बोला बोले साब दूसरे दिना जाएगा तीसरे दिना जाएगा वो आट-ड़स जन्त थे तो हमने बोला गाओं के हैं आज आएंगे पैसे हम लों ने बोला जैसे जनरली सभी मरीज करते हैं जैसे साब यह पैसा आप चालू कर दो जहर ना फैल उनके कंसर्ट लिये गए ओटी में फिर उनको बोला के हाथ भी दिखाया गया बोले साब हमने देखा है यह वहां से हमी लोग बांद के लाए हैं आप करिए हमें सम्मा लेगा उसके बाद फिर जब पैसा ले लिया गया तो राम भाई जो बिधायक जी हैं उन्होंने बोला जे भाई जे इनको पैसा नहीं मिला है ता पत्चिस जार और इनको दिलाएं मैं कहां से दिलाओंगा क्या लगता है कि पैसा जो आपने असी अजया यह बीच के बिचो लिये थे या तो वो ले लिये हैं या मरीज के परिजन जुट बोल रहे हैं क्योंकि हम लोग को ठेन ही अब हैं अब यहां अब हैं यहां वहां से फोन आ रहे हैं यह अभाई जी नेकर अब अच्छा इंपको एक पैसा कर ने नहीं होते तो आपको यह कर देते एक अपको जीवन खराब हो जाता तो वह जाता है मैं आस्वस्त इंसान हूं किस पार्टी के थे यह ने था जो बार-बार आप लोगों यह बीजेपी और रामभाई याद में को नहीं मालम कौन सी पार्टी की है और आये थे मैंने थाने में कल भी जाके मैंने आवेदन दिया वो दिन भी बोला टी आई साव ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया हमारा आपको घबाने की जौरत नहीं है जो भी होगा निस्पच चांच होगी और जो यह मामला है कोई पेशेंट भग जाएगा तो उसको आदनी पकड़क पाने वाला मैंने किस मुश्किल से अब पेइमेंट से कटवाऊंगा और बच्चे कैसे पालूँगा मैं तो यह खुद सोच कर टेंचन में हूं मेरे घारवाले पूरे परिसान है जिए मेरे को कुछ हो ना जाए मेरा चंदर प्रकास कुस्वाहा हां सरवोदय एस्पटाल क मेनेजर चंदर प्रकास कुस्वाहा ने लिखित आविदन दिया है कि उनके अस्पटाल में नरेंदर अहरवार जो है इलाज कराने के लिए आये थे और उनके द्वारा तथा उनकी परिजनों के द्वारा जो है अस्पटाल के कर्मचारियों के साथ मार्पीट की गई है जानतारी नहीं है जाच की जा रही है जाच में जो भी तत सामने आएंगे फिर उस तरफ से कारवाही की जाएगे